नमस्कार मतांतर को स्वागत कुरुछी मुझसरतिसाई मिश्रो एक खतरनाक आतंक बादी कास्मिर्य भारतिय जवान को हत्या कला और च्छाती बाड़े एक थाक को स्विकार भी कला आतंक बादी मकवूल भट को भासी सजा सुने थिवा बिचारपति निलकंठ गंजुंक को निर्मव भाबरे हत्या करी देला ये आतंक बादी आव एक था खोला खोली प्रचार कला से आतंक बादी देसर ततकाली ना ग्रुह मंत्री मुप्ती महमद साहित का जिया रुब्या साहित को अपारण करी बदलरे भारत्तरू आतंक बादींको मुक्डाई नहीं गला आव देसर लेट लिबराल ग्यांग तको राजधानी दिलिकुडाकी यूथ आईकन बनाईले से आतंक बादी संचद उपर आक्रमनर दोसिय अपजल गुरुर फासी बिरोधरे पाकिस्तान जाई भारत्तर मोस्ट वांटेड आतंक बादी हाफिस सहित सहित अनस नरे वसिला आव देसर सेकुलार ग्यांग ताको कास्मीर क्रांती कारी आख्या देले से आतंक बादी पाकिस्तान टू फंडिंग आनी कास्मेर को भारत ठारू अलगा करिबाको अभिजान चलाव थुला किन्तु आमे ताको आमंत्रन करी हिरो सजाई तार पिठी था पुडाव थुलू अमे कहुछू देसर आतंक बादी तथा जमुकास्मेर लिवरेशन फ्रांट रा मुख्या यासिन मलिक कथा जहाको अदालत आजी आजी बन करा दंड शुनाई छंती अदालत रे निजर सबु दोसो स्विकार करी ची यासिन मलिक पुर्बरु मध्य से छाती पिटी कही ये सबु दोसो खुला-खुली भाबर स्विकार करी आज़तुला किन्तु सेते बले यासिन रही स्विकार होगती रे तथा कथित सेकुलार और लिबराल ग्यांग ताली बजाओ थुले ताकु यूथ वाइकन कुहा जाओ थुला देसर बड़ा-बड़ा बुद्धी जीबी यासिन सहिता फटा उठाई वाकु सेकुलार रिजीम र सबुठु बड़ा सार्टिबिकेट मानू थुले बड़ा-बड़ा कंक्लेवरे यासिन र उपस्तिती सेकुलार रिजीम र फ्रमाण बली धरा जाओ थुला आउ कथा कण कहिबा यते सबु अपराध करिबा परे यासिन मलीक पूरा थाटरे प्रधान मंत्री निवासरे पहुंची थिला जमुकास्मीर विछनता बाधिंक सहित जनसंपर का कार्जुक्रम अंतर गत यासिन नाके बड़ा पिये माबासरे पहुंची थिला बरम ततकाली ना प्रधान मंत्री मनमहन सिंग क सहा हात्त मिलाव थुबारा फटो सेतमले भाईराल होई थिला ए सत आमदे सरा एठार निरिह लोकोंका हत्याकारी आतंका बाधिंको समानित करा जाए और या बिरोधर जिये स्वर उठाए सेवानको कमुनाल बिभाजन कारी फासिबादी कटर पंथिर आख्या दिया जाए आजी यासिन मलिक को आजीपन करादंड मिलीबा से तथा कथित सेकूलार ओ लिबराल ग्यांको निश्चित खुब पिडा देऊ थुबा ता ये प्रशंगरा रहिची आजीरा मतान तर्रे आलोचना आवसाइता जोडी होई छन्ती प्रफेशार कुलदीवचन्द अगनी होत्री जेकी पुर्वात्तन कुलपत्ती हिमाचल प्रदेस केंद्रिया विश्वविद्याला एबंग जामु कास्मीर बिशारे देशारा जो आगधाडिर जोवाने अच्छन्ती विशेसग्या तांका अभितरू अन्यतम होई छन्ती प्रफेशार कुलदीवचन्द अगनी होत्री है बंग आवसीतमध्य अच्छन्ती पुर्वात्तन सेना अधिकारी तथा प्रत्रियोख्या विशेसग्या करनल त्रिलोचन दास अपना सबस्तां को स्वागत करूछी विशेट कीडिवच्या प्रफेशार अगनी होत्री आपडना पक्को जिवाक को चाहिं भी अगनी होत्री जी आपका स्वागत है बहुत-बहुत धन्यवाद दसकों से ये आतंग की खुले आम आतंग बचा रहा था, हत्या कर रहा था एर फोर्स अफिस्वरों का हत्या किया, कास्मिर पंडितों के हत्या के साजिस में ये सामिल था क्या क्या नहीं किया, लेकिन चार दसक लग गया इसको सजा दिलवाने के लिए एक ऐसा भी दोर था जब ये इस देश का हीरो बना हुआ करता था इसे यूथ आइकन बताने के लिए उसे लोग भुला कर कंकलेब में उसका सरहाना करते थे और आज उसे आखिरकार सजा मिल गया क्यूं चार दसक लग गया एक आतंकवादी जो एक स्विकार कर रहा था कुबल कर रहा था बार-बार मैंने उनको हत्या किया मैंने उनका कतल किया फिर भी देश उन्हें सजा नहीं दे पा रहा था देखिए आपने बहुत अच्छा कि पिछले एतने सालों से लगवग चार दशकों से जे जैसन मलक जासन मलक के मान ही रहा था कि मैं इस पर करके काम कर रहा हूं पिर इसको सजा क्यों नहीं दी गई आप जैसन मलक का जो मामला है इसको समझने के लिए थोड़ा पीछे जान मलक और इसके साथियों ने जम्मू किश्मीर लिबरेशन फ्रंट बनाया था उसका कहना था कि जम्मू किश्मीर को हिंदोस्तान से अलग करवाना है और पाकस्तान में शामल नहीं करना ऐसा उसका कहना था लेकिन जम्मू किश्मीर लिबरेशन फ्रंट की जो ज्यादा किसी बैटिक में ऐसा कहा जाता है कि वो पाकस्तान गए थे जम्मुकिश्मीर प्राक्ट प्रक्टिकरी पाकिसतान नहीं खड़ा किया होगा था पहले जम्मुकिश्मीर अलाग हो किसी ढग से इनके साथ समझोता किया जाए जाने जिसको आप अंग्रेजी में अपीजमेंट कहते हैं कि इनको अपीज करके अपने पक्ष्मे कर लिया जाए जिए मैं समुझता हूं भारे सरकार की सबसे भ्यंकर भूल थी आतांकबादियों को अपीज करने का रथ होता है कि आतंकबाद को बढ़ावा देना इसलिए मैं बहुत स्पष्ट कहना चाहूंगा कि भारे सरकार पिशले लगबग चार दश्कों से इंडारेक्टली आतंकबाद को ही बढ़ावा दे रही थी इस परकार के लोगों को नायक मना कर आप आपने खुदी कहा कि दिल्ली में सरकार इन्हीं को बुलाती सी बास्चीत करने के लिए तो क्या drinking किश्मीर के लोगों के परतिनी से क्या Estado करते थे क्या जे लेक्शन से चूने हूए लोग थे क्या जे कभी लोगों के पास गए थे ये बंदूख के बल पर गुंडागर्दी कर रहे थे और सरकार इनी को जो मुखिमीर का प्रतिनी मानकर दिल्ली बुला रहे थी आपने अभी पता है कि हमारे जो पूरो प्रधानमंत्री थे डाक्टर मरमोंड से वो इसका स्व है कि भारे सरकार इसको प्रतिनी दिमानती है तो कैसे स्जाज़ देगी ये मैं समझता हूं हिंदोस्तान की खुशकिस्मती है और काश्मीर की खुशकिस्मती है कि जिन लोगों के हाथों में बंदूके हैं भारे सरकार ने उन लोगों को पकड़ना शुरू किया है और ता क कश्मीर के लोग भैसे मुक्त हो सके और कश्मीर में एक नॉर्मल जिंदगी लोग जी सके तो उसी जो बारत सरकार की बदली हुई नीती है बदली हुई नीती मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सही नीती है बारत सरकार ने पहली बार शायर टेरर को कश्मीर में जो टेरर फेरा रह हैं उनको अपराधिक मामला मानकर उनको पकड़ा है और समाने प्रक्रिया में उसको सजा हो गई है लेकिन आपने देखा सबसे जाद किस्कों रहा है आज भी हीरो बनके घुम रहा होता अभी तक अभी दो साल पहले इसको ना पकड़ा होता तो यह घुमी रहा था कर्मिल होंगे कि इन लोगों को हमारी सरकार ने ही हीरो बनाया हुए था आज आपने देखा जो सख्त प्रतिक्रिया कहां से आ रही है पाकिस्क्तान से आ रही है जी और कश्मीर में कौन इस सजा पर रो रहा है महभूबा मुफ्ती रो रही ही है एटीम के लोग रो रहे हैं एटीम प्रसेंट किश्मीर घाटी में एटीम के लोग हैं वो आज रो रहे हैं कि उनको लगता है कि उनका हीरो छिन गया है और मैं समता हूं एक नियायक प्रक्रिया के तहत उसको सजा हुई है और इस से कश्मीर का मनोबल बढ़ेगा कि आप वहां बंदू के बाल से किसी को कोई ड्रा नहीं सकता जी यकिनन यह अभी कास्मीर वासियों का मनोबल तो जरूर बढ़ेगा एक गदार देश द्रोही जिसको आज सजा मिल रहा है और जलन कहां हो रहा है जलन हो रहा है पाकिस्तान में जलन हो रहा है वो जो जैसे बता रहे थे प्रफेशर अगनी होतरी एटी कर रहे थे उन्हें आज पिडा हो रहा है यासिन मलिक के सजा से करनेल त्रिलोचन दास आमसे तम अध्या जोडी होई छन्ति करनेल लास आपनों को स्वागत आमा देशर आइन व्यवस्ता को जे खोला-खोली चालेंज करू थुला चारी पुर्वतन एयार फोर्स अधिकार आइनकु जे खोला-खोली भावरे हत्या कला जे जन्हे बिचार पतिु को कोड़ परिशरो हो त्या कला जे कास्मीर पंडित मानुको हत्यारे जे समिल थिला जे अवजलगूर को फासी हेला देसर अधालत तको फासी देला किन्तु ता विरोध्रे सेजाई की पाकिस्तान रे देसर जे most wanted आतंकवादी ता सहितम इसी की पाकिस्तान रे वसी अनसन करुथुला से भडी ब्यक्तिकु आम देसरे हिरोरो दर्जा मिली थिला ताको यूथ आईकन को हाजाऊ थुला एबं ताको भारत सरकार डाकिकरी तासाईता अलोचो ना करुथुले आउ केते प्रमाण ता विरुधरे थांता से निजे आउ केहिन वे से निजे जेते अपराद घटेची सबको खुला खुली भाबरे तता कतितक मिडिया आगरे से कही ची एबं खुला खुली भाबरे प्रकास कर्ची किन्तो ता सत्वे कोण एंती थिला कारण आमा देसर आइन वेवस्था आमा देसर सासन वेवस्था कहीं की एते नाचार थिले जो थी पाइंकी आजी पर्जन्त एभलियक दुर्दान्त नरहंता आतंक वादिक को दंडा मली पारू न थिला देखां तु आमा देसर राजनिती आमा देसर कानुन वेवस्था आउ आमा देसर मिलिटरिंग फोर्शेस और पारामेडिकाल फोर्शेस परिश्थिति को ध्यानरे रख़्ी सबु कामा करी थांती बिशेस करी जेत्ते वळे आम फोर्शेस निर्भर करंती कि पोलिटिकाल डिसीशन उपरे तांकर अप्रुभाला आस्तिला परे किछी गोटास पदक्ख्य पर निया जाओ आपनों जानी वे उटे डिडोक्षन होची यासिन मलिक शेफ प्लिडेड गेल्टी कौन फाइं शे जानी परला कि शे प्लिडेड नौट गिल्टी करले भी ताप सप्पख्यर जेत्तिका प्रमाणा अची सबुप प्रमाणिता है जिवो सेकेर्ली ता पाखरे पंदर कोट्रियों संपति कोट्व आशिला कास्मिर रे शेफ कास्मिर पाकिस्तान रू यूए यूरू बा अन्यस्त्रोरू फंड आणी हावाला माध्धमरे देश्व भीचेरे जो गतिविधी चलेई थिला से गतिविधी दिरो आजी समाप्ति है जाईची से तिहार जेल ले सात्त नमर बारेकरे रोहिव आउ ये गोठे मेशेज जाऊची जेत्ते यासिन मलीकरो मंजी भुणा है चांती सेमानाव साहसा करी पारिवे नी के वलिया पदख्य बन बागु आमरा आर्म भोस्ते से अपेख्या करी थांती जे सासन वेवस्ता कोण निर्देस दबो एवं से अनुसार सेमाना कार्जव ग्रहन करीवे तस ए सासन वेवस्ता सासक गोष्ठी काही कि निर्देस दई पारू न थिले जे यासिन मलीक आतंको बादी जे देस्तों को आर्म भोस्ते से अपेख्या करीची तावी उधरे कार्जयनुस्ठा निया जाओ कोण थिला सेमाना कर वाधिवाद कता आउ ता किछी आउ दोड़ दरकार नाई कि तु जेत्ते वड़े राज़न अईतिको परिश्तिती चाहूँची गोष्लो बाद तांको धरीकिरी फटात कीनी एलिमिनेट करीदेले अन्यों प्रकार प्रभाब पड़िवा तेनु से सप्पायरे देख्यी चाही चालिवाको पड़े आउ तार प्रभाब प्रतिकल करनेल दास आपण जने पुर्भतन सेना अधिकारी वरिष्ट सेना अधिकारी जिते वड़े चारी चारी बायुचिनार अधिकारींको हत्याकला एबन खुलाम खुला छाती पिटिकी से कही बुल्ला किदु देशर आइन तकु धरी बहुत अनुताफर विशय जेत्ते वेले आम फोर्चर गोटाई शनीगा मरी जाए आमा समर्षतांग देहरूर अक्तव ही पड़े बहुत अनुताफर विशय जेत्ते वेले आमा समर्षतांग देहरूर अक्तव ही जानी चनती आपना नी ट्राइल इट्सेल्फ श्टेकिंग लंगा किन्तु ये बली परिश्थिते रे एना ये गोटि ये भला दुड़ा प्रदक्ख्य पो नहीं ता ट्राइल कु समावति गरी देची आरेस्त करी दित्तिनी बर्षत वितरे बर्तवाने आसीन मलिक जवत आवे आसीन मलिक भली आज जिये माने अच्छंदी श्यमानुगोटे सिख्या बिली जाइची रातिरे सोही बेनी बाहा आसन दा जे पर्दवाने बंची दिवे सोही बेनी दी बर्षत वितरे सजा हैला चारीस बर्षत धरी से हत्या करीके खुलम खुला बुलूतुला समस्त कभितरे समस्ते नरेंद्र मोदिया अमित्साही परिवेनी समस्ते से जोवपलिया डिटरमेंड एकदम डिटरमेंड पुला आंटी सोशियाल इलिगाल काम एकदम जीरो टोलरांस ये जो मनोभाव बर्तवान सरकार कर अची से परिप्रेक्रेम मोग ही बी ये बर्तवान गोटे निर्नायक श्तितिरे राजनायतिक डिसीशन आशुची से तिपाई देशबासी मानने समस्ते भी खुशी आओ आम फोर्षस मानकर मनोबला बढ़िवा पारा मेडिकाल फोर्षस कार मनोबला बढ़िवा अपर देशबासी माने भी भाविवे देशबासी ना गरिको कि नयाय प्रक्रिवावी ठीक, राजनातिक और प्रक्रिवावी ठीक आओ जा आँ हाँची नयायको प्रक्रिवावी ठीक निश्व द रूपै नाय विवस्त उपर आस्ता आसिव देशंवा आसिव सरकार उपर आस्ता आसिव जे हत्याकारी जे दोसी तकु दंडा मिलूची नाकी दोसी कु समानित करा जाऊँची दोसी सहीत, हत्याकारी सहीत, गोटी ए टेबूल रे वसिकी सरकार कथा है बे, दोसी को डाकी कीरी समानितक करी बे हिरो बन नहीं बे, ये प्रक्या कम से कम देशर है बंध ही छी, एक अथा लोके आजी अनुभव करू छंती, ए प्रशंगरे चर्चा आगको को जारी रही बाक किन्तु समहेज गोट छोटो विरतिरा, तो देशा द्रही आसेन को सजा मिली छी, किन्तु दुर्भागयार कथा ए सजा मिली बापाई, जो अपराधसिये 30 बर्श, 40 बर्श तले करी थिला, ताकु सजा दवापाई, देशार ना आइन वेवस्थाकु, 40 बर्श कि लागी गला, कहीं कि ए दुर्भागया पुन्न परिचिती, कहीं कि सेत्त बलर जोमाने साचत गोश्ठी तिले, गोटे साधारन अपराधिया गरे, पूरा देशर आइन वेवस्था, कहीं कि हाता बांधी होई तिला, ये होची सबुठु बड़ा प्रश्ण, दी बर्श जदी ताको गिराप करा जाई कि ता बिरोधरे 200 प्रमाणी तक करा जाई कि ताको सजा दिया जाई पारिला, कहीं कि सेटा है पारू न थिला, प्रफेशर कूलवीब चंद अगनी होतरिया मसेता चंती जामुका स्मीर संपर करे, जेकि देसर जड़ा सुना विस्थिसज्या प्रफेशर अगनी होतरिया आज पाकिस्तानियों को बहुत पिड़ा हो रहा है, पाकिस्तान के वर्तवान के जो प्रधान मंत्री है सावाज शरीप हो या पूर प्रधान मंत्री इमरान खान, आज यासिन मलिक को स्वतंतरत्या सेनानी बोलकर आज निंदा कर रहे हैं घटन को हमारे देश में भी कुछ कम लोग नहीं है जो ये मानते हैं कि यासिन मालिक क्रांतिकारी है वो फ्रिडम फाइटर है वो लोग उन्हें बुला कर बावाई कर रहे थे कंक्लेब में जब वो बोल रहा था वो अपना अपरात को खुले आम बोल रहा था तो ये त्यालिया बोल रहे हैं लेकिन हमारे दोस्त देश में आज भी हो लोग है जो सायद बोल नहीं पा रहा है है खुले लेकिन उनके मन में तो जरूर पीड़ा हो रहा होगा कि उनका हीरो को आज सजा मिल गया देखे एक पिछले कुछ दिनों से जो नाम चर्चा में है जिसको देश बर में टुकडे टुकडे गयं कहा जाता है प्रैकिकली कोछ शक्तियां हिंदोस्तान में शुरू से ही रही हैं जो हिंदोस्तान की अखंडता को हिंदोस्तान की एक्ता को देखना नहीं जाते और भा तो अपीज करने की रही है, जह उन शक्तियों के साथ ही रही कि भारत सरकार अपना जो concept of इंडिया है, जो concept भारत है, वो उन्हीं टुकड़े टुकड़े gang के concept of इंडिया से मिलता है, भार्ष सरकार के concept of इंडिया में कशमीर जो है वो बिवाद करता हूँ तो जो आज से पहले सरकार ती जब सरकार की पॉलसी ही जह कि किश्मीर बिवाद करत है तो सरकार भारे सरकार के जो लोग हैं जो लड़ रहे हैं उनको 70 सना नहीं मानेंगी और मुझे एक और डोग है अभी महवूवा मुथी कह रही कि जो बड़ा दर्वागी पूर्णा ऐसा हुआ है महवुवा मुद्टी की sister का kidnapping करने में ऐसा कहा जाता है कि जासिन मलक का हथ था इंट और महवू ब़ुवा मुद्टी के फादर उन्त तो हें खोड़ा भी गया जै बदा हरुाआ का है कि बहुत एक माइक्रो स्कोप माइनॉल्टी जो है वो भारत को तोड़ना चाहती है जासिन मलक तो उसका एक पुर्जा मत्र है और बाकी जो पूरी मशीनरी है उसको सरकार ही शैद दे रही थी क्योंकि जैसे मैंने कहा सरकार का कंसेप्ट भी इंडिया को लेकर वही है ज कि अब उस टुकडे टुकडे गैंग को जिसका जासिन मलक पास आसु पार्टर पारसल अफ डैट गैंग और बाकी जो कश्मीर में जो लोग पकड़े हुए हैं जो इसके काम में लगे हुए थे उनके भी सजाएं आने वाली हैं तो भारत सरकार ने अब उस कंसेप्ट को ब बहुत कि जेएक तथा कथे सेकुलर लेफ्टेस्ट मीडिया है तो वो इसको लेकर रो रहा है बाई मैं कहता हूं आप उस लेफ्टेस्ट सेकुलर मीडिया की बात क्या करते हो अभी हमारे राहुल गांदी लंदर में जाकर हो रहे हैं की इंडिया इस नाट इमेंशन इट इट बाई नेगोशिएशन आप डिफरेंट स्टेट्स पुलिटी का साइंट में स्टेट स्टेट इस कार्डे कांट्री तो जो जबी राहुल गांदी का कंसेप्ट आफ इंडिया जे हैं और ही इड्वोकेटिंग इस कंसेप्ट आफ इंडिया इन लंडन तो ये जासिन मल हैं और दूसरे लोग थे उनका का कंसेप्ट आफ इंडिया कैसे कैसे बढूद सकता है शिए की बात है अब जे पूरा जो गैंग है उस गैंग में चाहे दिल्ली में व्यक्ति बैठा हो चाहे श्रीनगर में बैठा हो जाहे हैदराबाद में बैठा हो उस पूरे गैंग को की देश के सामने अनवरित किया जा सकता है उसको जिसको कहना चाहिए उसका मास्क उतारा जा रहा है और मास्क उतर जाने से कुछ ऐसे लोग भी चिला रहे हैं जिन पर कभी हमें विश्वास ही नहीं था कि वो चलाएंगे हम तो समते रहें जे देश की खंड तक उपासक हैं लेकिन आप उनको मास्क उतारना पड़ रहा है और मास्क उताकर रो रहे हैं तो मैं समझता हूं देखें जे बहुत अच्छा हुआ है जो च्छत्म बेसी है और उनका परदाफास हो गया है परदाफास हो गया है और कश्मीर के देखें एक बात और मिश्राइद ध्यान में रखी है बहुत लोगों को आशा थी कि जासन मलक को सजा होगी तो काश्मीर में आग लग जाएगी लेकिन काश्मीर में कोई आग लहने गी आम किश्मीरी जो है जब मैं आम किश् पढ़ाना चाहता है आम कश्मीरी इस पर प्रसंद हुआ है और जो गिने चुने लोग है जिनको जिस मनी लॉंडरिंग के केस में जिस पर फसे हुए हैं जिनको उस मनी लॉंडरिंग के पैसे मिलते थे वो पथर भेंग रहे थे आज कश्मीर में जो हला गुला नहीं हुआ इस बाकी सब खूस है एटियम दुखी है बाकी सब खूस है जी प्रफेशर में लोटना आपके पास कानेल दास मुआ पड़ पासिवा कुछाहिए जो कथा प्रफेशर अगनी होत्री जो कथा को तुले जे सेत्य वले गुर्वा मंत्रिंक जियक कु रुभ्या साहित को अपारण करा गला येबंग चेत्रे यासिन मलीक रहात अथिवा कथा कथा कौह गला येबंग आजी तांका भूणी यासिन मलीक सेत्य वले दंड़ा पाऊची शेत्य वले कोचन देटा मुस्लिम का प्रति येटा सरकार टार्गेट करूछी तो प्रकृतर सेया कि ये घट्णा को आतंक बात सईत्य कहें की धर्म सईत्य जोड़ा जाऊची लगात तार भाबरे ये बहुत गोटे लाचो लागिवा कता जोठी यासिन मलीक अपोहरणरे लिप्टो थाई और ता प्रति सिप्पाति दे दबा आ थाई आउ बड़ा आस्चर जो जनों को जिनिसों किछी नाई और लज्या जनों को जिनिसों किछी नाई और जो प्रफेसर कहु थिले आउ प्रणवी कहु थिले जो पाकिस्तानी यासिन मलीक कुँ सपोर्ड करुथिले शे यासिन मलीक के बलो तांक अठो पोहिशा नेई येठी काम करुथिला शे ना भारतर ना पाकिस्तान ना हवाकु चाहु थिला शे गोटा अलगा दुनियारे बुलिवाकु चाहु थिला तांको ग्यांग भी सामिल थिवारो सरकॉंस्टांचियाल एविडेन्स अची कारण जदी नोथांता सेमाने सब्बू अलगा-अलगा जाकरे अलगा-अलगा को थाक हो चो दी किन्तु जेत्ते बड़े तांको दोलर गोटेलोकू पनिस्मेंट है गला शेत्ते बड़े तांको दोया भावो जाग्रत है जाओची याठो लज्यार विशा किछी नाए निश्चु दुर्भागे जनक एबंग लज्यार विशा किछी नुए जो देशरे रहू चंती एबंग से देशा विरोधी कामा करितिवा देशा द्रही कुझ जत्ते बड़े सजा मिलूची सबानंक आखिरू लोजर जाओचे भंग दुर्भागेर कथा तांका भोणिकु अपहरणारे रुब्या सहित को अपहरणारे जो यासेन मलिक संप्रुक्त थिला एबंग ताक्कु सजा मिलिबाकु एकु हिंदु मुस्लिम कार खळीवा पाई पच्छोव नाहांती मेंबुबा मु यासेन मलिक भली भावने सजाब पाई वे एक अथा जो मने देशा प्रमी सेवाने निश्चीत रुपे आसावादी बोद धन्यबाद करनेल दा समस्चत जोड़ हिरत वारू प्रफेशर अगनी होत रिया आपका भी बहुत बहुत धन्यबाद हमारे साथ जोड़ने के तो ये थिला देशो द्रही यासेन मलिक कुर ये थिला सजाजी मिलिला एबंग आगोको अहुरी यासेन मलिक जो माने लुची चंति समाने मद्य सजा पाई वे एक अथा देशा प्रमी समाहिच मता अंदू बेचा नमस्काइब करूं वेस्टें